इसे एक बार खाले आपकी डिप्रेशन जड़ से खतम हो जाएगी नमस्कार दोस्तो अनोज हैल्थ टिप्स में आप सबीका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ दोस्तो आज मैं बताने वाली हूँ डिप्रेशन की पूरी तरह से इलाज रात की निंद उड़ जाए तो समझे मामला गड़बड है बड़ी बात यह है कि हर तरह के डिप्रेशन का पूरी तरह इलाज जादा दिकत हो गया तो सुगर अवर बिपी की तरह इस दावा अवर लाइफ एस्टाइल में बदलाव के साथ मौजूद किया जा सकता है अगर लच्छन पर ध्यान दे तो जादा तरह बीमारी को गमिर होने से पहले रोका जा सकता है डिप्निशन भी हमारी ऐसा ही है मनुस्य परशानी होती है उदासी से कई तरह अलग है कब डॉक्टर के पास जाए खतरनाख हो सकता है क्योंकि इसका दावा कभी बंद नहीं होती है तानाव घबड़ा हट मुंड अफ होना या फिर उदासी या सबसे लच्छड जिन्दगी में एक आईस नहीं आती है हर दिन आती जाती रहती है एक दिन में कई बार भी हो सकता है लेकिन इनका वजे से हमारे कमिया हमारे रुकावट हमारे बड़ी लो गनीजियन शरीर में उनियन ज्यादा परवावित नहीं होती है दोस्तो नुस्का को देखकर और प्लीज लाइक से यर कमेंट सस्क्राइब करना ना भूलिएगा दोस्तो यह है मंगरयल मंगरयल से आपकी डिफ्रेशन हमेशे के लिए जड़ से खतम हो जाएगा दोस्तो हम इसे पावडर बनाएंगे तो दोस्तो हम यहाँ पे पावडर बना लिए हों दोस्तो हमको सबसे पहले लेना है एक गिलास दूद दोस्तो आपको गाय के ले सकते हैं या भैस के कोई आप दू लेख सकते हैं दोस्तों अब हम लेंगे तर्मारीक और तर्मारीक के पाड़र से हमारे शरीर में जितना ठकान होता है उसको खतम करने में बहुँ जादा मदद करता है तो दोस्तों हम लगबग आधा चमस की मात्रा मिली है हल्दी पाड़र दोस्तो हमको लेना है मंग्रेल का पावडर, दोस्तो हम लगभग आधा चमस इसी को भी हम दूध में आड़ करेंगे, दोस्तो हम दोनों चीजों के दूध में आपस में मिक्स कर लेंगे, दोस्तो हमारे अनुसका बनकर त्यार हो गया है, दोस्तो आएए जानले कब और कैसे पीने से हमारी डिफ्रेशन की इलाज हो सके दोस्तों इसे लगतार दो हपता तकले आपको पीना है वह भी खाली पेट दोस्तों खाली पेट पीएंगे तो आपकी डिफ्रेशन से छुटकारा मिल जाएगा तो दोस्तों यही थी हमारी आज की नए जयानकारी हमारी जयानकारी